और अब बात करेंगे हरियाणा के बजट सत्र की। बजट सत्र का आज दूसरा दिन है। प्रश्नकाल के साथ शुरू होगी सदन की कार्यवाही। विधायक अलग अलग मुद्दों पर सरकार से सवाल पूछेंगे। प्रश्नकाल के बाद राज्यपाल के अभिभाषण पर चर्चा की जाएगी। फिर चर्चा के बाद विधायी कार्य किए जाएंगे। हरियाणा नगर पालिका विधेयक 2024 को फिर से स्थापित किया जाएगा। औद्योगिक विवाद निरसन विधेयक 2024 को फिर से स्थापित किया जाएगा। हमारे साथ हमारे पॉलिटिकल एडिटर अनिल मोर जुड़ चुके हैं इस खबर पर। अनिल, बजट सत्र का आज दूसरा दिन है। हरियाणा विधानसभा में प्रश्नकाल के साथ सदन की कार्यवाही शुरू होगी। जरा बताइए आज की क्या तैयारियां हैं?
देखिए मुमताज, हरियाणा विधानसभा के बजट सत्र का आज दूसरा दिन है। प्रश्नकाल के साथ विधानसभा की आज की जो कार्यवाही है वो शुरू होगी। प्रश्नकाल में आज कई मुद्दों पर विपक्ष सरकार को घेरेगा, कई मुद्दों पर आज हंगामा देखने को मिल सकता है। कांग्रेस विधायक किरण चौधरी की तरफ से पूछा गया है कि जिस तरीके से बिहार में सामाजिक आर्थिक सर्वे हुआ, क्या उस तर्ज पर हरियाणा में सामाजिक आर्थिक सर्वे होगा? कांग्रेस की तरफ से ये मांग की जा सकती है कि हरियाणा में भी उसी आधार पर एक सर्वे होना चाहिए। कांग्रेस के विधायक रावदान सिंह की तरफ से एसकेआरएन के जरिए जो भर्तियां हुई है वो मुद्दा उठाया जाएगा कि एसकेआरएन के जरिए कितनी भर्तियां प्रदेश सरकार ने दी है। वहीं कांग्रेस के विधायक नीरज शर्मा वो विजिलेंस से जुड़ा मुद्दा उठाएंगे, भ्रष्टाचार से जुड़ा मुद्दा उठाएंगे कि विजिलेंस ने अब तक कितने अधिकारी कर्मचारियों को रिश्वत लेते पकड़ा है। इसके अलावा प्रश्नकाल में किसानों का मुद्दा भी उठ सकता है, क्योंकि जिस तरीके से आज किसान दिल्ली कूच करेंगे, दिल्ली कूच को लेकर अगर पुलिस और किसान संगठन आमने सामने होता है, कोई हंगामा होता है, तो आज सदन में उस मुद्दे को लेकर भी हंगामा हो सकता है। कांग्रेस इस मुद्दे पर कभी भी सरकार को घेर सकते है। इसके अलावा आज राज्यपाल के अभिभाषण पर चर्चा होनी है। राज्यपाल के अभिभाषण पर जहां जो सत्ता पक्ष के विधायक है अभिभाषण को और जो सरकार के जो मनोहर सरकार के कामकाज है उनकी तारीफें करते नजर आएंगे, उपलब्धियां गिनाते नजर आएंगे। वहीं कांग्रेस की तरफ से राज्यपाल के अभिभाषण के जरिए कहीं ना कहीं सरकार पर निशाना साधा जाएगा और कहा जाएगा कि सरकार ने पिछले साढ़े चार साल में कुछ भी नया नहीं किया। यानी चाहे राज्यपाल राज्यपाल के अभिभाषण की बात हो, वहां उस पर भी कहीं ना कहीं सत्ता पक्ष विपक्ष आमने सामने दिखाई देंगे। प्रश्नकाल में भी दोनों पक्ष, सत्ता पक्ष और विपक्ष आमने सामने दिखाई देंगे। हालांकि इसके अलावा कुछ विधायी कार्य भी होने हैं, दो विधेयक आज पटल पर रखे भी जाने हैं।
सही कहा आपने अनिल। और फिर चर्चा के बाद विधायी कार्य होंगे। चर्चाओं के लिए भी पूरी तैयारी विपक्ष की तरफ से भी की गई है। अनिल, आपने ठीक कहा, हमने कल भी इस पर चर्चा की थी। क्या लगता है आपको आज के इन मुद्दों को लेकर विपक्ष हमलावर हो सकता है सरकार पर?
देखिए, क्योंकि आज अगर जैसे मैंने आपको बताया कि और हम लगातार दिखा भी रहे हैं कि जो हरियाणा और पंजाब की सीमाएं जहां पर जो किसान हैं दिल्ली कूच करने वाले हैं, किसान संगठन और पुलिस अगर आमने सामने होते हैं, किसी तरीके का हंगामा होता है तो विपक्ष की तरफ से किसानों का मुद्दा आज सदन में उठाया जा सकता है। किसानों के मुद्दे पर कहीं ना कहीं सत्ता पक्ष को विपक्ष घेरने की कोशिश करेगा। इसके अलावा भ्रष्टाचार से जुड़े मुद्दे भी विपक्ष की तरफ से उठाए जाएंगे। जो विजिलेंस का सवाल पूछा गया कि प्रदेश में कितने अधिकारी कर्मचारी भ्रष्टाचार के मामलों में लिप्त पाए गए, कितनों पर कार्रवाई की गई है प्रदेश सरकार की तरफ से, तो कहीं ना कहीं भ्रष्टाचार से जुड़े मामले भी आज विपक्ष सरकार सदन में उठा सकता है। जो पिछले दिनों कुछ घोटाले सामने आए थे, सहकारिता विभाग में सौ करोड़ का घोटाला सामने आया था, उस मुद्दे पर भी कहीं ना कहीं जो विपक्ष सरकार को घेरता नजर आएगा। इसके अलावा चाहे प्रश्नकाल में तमाम जो कांग्रेस के विधायकों की तरफ से सवाल लगाए गए हैं, जेजेपी के विधायक रामकरण काला की तरफ से परिवार पहचान पत्र का मुद्दा उठाया जाएगा। परिवार पहचान के पत्र के मुद्दे पर भी जो विपक्ष सरकार को घेर सकता है। आज, आज का दिन भी हंगामेदार रहेगा। कल अविश्वास प्रस्ताव पर चर्चा होनी है, अविश्वास प्रस्ताव पर कल बहस होगी। कल का दिन भी काफी हंगामेदार रहेगा।
ठीक कहा, इस पर सबकी निगाहें बनी हुई है कि आखिर किस तरह से सत्ता पक्ष और विपक्ष के बीच जद्दोजहद होती है सदन में। लेकिन ये तो कहा जा सकता है अनिल कि पूरा सेशन जो है, बजट सेशन, वो हंगामेदार रहने वाला है,
क्योंकि आज भी कई मुद्दों पर विपक्ष सरकार को घेरेगा। कल अविश्वास प्रस्ताव पर चर्चा होनी है। हालांकि विपक्ष के पास, कांग्रेस के पास उतने आंकड़े नहीं है और जो संख्या बल है कांग्रेस का काफी कम है, लेकिन कांग्रेस का कहना है कि अविश्वास प्रस्ताव के माध्यम से उनको अपनी बात रखने का पूरा मौका मिलेगा। लेकिन सत्ता पक्ष के आंकड़ों की बात करें, सत्ता पक्ष का आंकड़ा बहुमत से भी काफी आगे, तो ऐसे में कहीं ना कहीं सरकार को घबराने की जरूरत तो है नहीं। लेकिन अविश्वास के प्रस्ताव के मुद्दे पर सत्ता पक्ष और विपक्ष बिल्कुल आमने सामने रहेंगे। जहां सरकार अपनी खूबियां गिनाएगी, वहीं विपक्ष की तरफ से सरकार को घेरा जाएगा। तेईस तारीख को मुख्यमंत्री मनोहर लाल अपना बजट पेश करेंगे। बजट के बाद भी कहीं ना कहीं बजट से संबंधित मुद्दों पर, बजट पर कहीं ना कहीं विपक्ष और सरकार को घेरता नजर आएगा। क्योंकि देखिए मुमताज, लोकसभा चुनाव अब ज्यादा दूर नहीं है, कुछ दिनों में लोकसभा चुनाव का बिगुल बजने वाला, तो कांग्रेस की कोशिश रहेगी कि एक मजबूत विपक्ष की क्या भूमिका होती है, वो एक भूमिका निभाने की कांग्रेस पुरजोर कोशिश करेगी।